कोरोना की मार से क्या डरे हम तो पहले से ही भूग से मर रहे हैं ना सिर पर चट बची है ना दो वक्त की रोटी नसीब हो रही है मानो बेबस जिन्दगी खाना बदोश हो चली है वो कहते हैं ना कि मरता क्या ना करता कुछ ऐसा ही हान इन हजारों लाखों दिहारी मजदूरों का है लोगडाउन ने पूरे देश को घरों में कैद रहने को मजबूर कर दिया है क्योंकि सवाल जिन्दगी का है लेकिन इन लोगों की जिन्दगी तो उस खोटे सिक्के की तरह हो गई है जो दिखती तो है लेकिन चलती नहीं जी हाँ आज लोगडाउन का पांचवा दिन है और ये तस्वीरें दिल्ली के आनद विहार बसड़े की है जहां दिल्ली छोड़ कर कामगार और मजदूर अपने अपने घर लोटने की जद्दों जहद कर रहे है क्योंकि इनके आगे रोजी रोटी का संकट खड़ा हो गया है भीड बढ़ती जा रही है और साथ में कोरोना वाइरस के संक्रमन के फैलने का खत्रा भी सोचे अगर एक भी व्यक्ती यहां कोरोना की गरफ्त में आया तो देश की राजधानी दिल्ली ही नहीं बलकि दूसरे शहरों में हाहाकार मच उठेगा यह आनंद विहार बसटा है और यहां पर आप देख सकते हैं कि जो लोग दिल्ली को चोड़ कर जा रहे थे जो लोग यहां पर काम के लिए आये थे और अब उन्हें संकत शुरू हुआ रोजी रोटी का संकत शुरू हुआ खाने का संकत शुरू हुआ तो उन्होंने दिल्ली चोड़ना शुरू किया और उसके बाद लोगों की एक बड़ी भीढ आनंद विहार के पास जम्हा होनी शुरू हुई कल रात तक भी यहां लोगों की बड़ी बीड़ थी और उन्हें लग रहा था कि कैसे वो अपने घरों तक पहुचेंगे इस वक्त सिर्फ सबकी यही इच्छा थी कि वो घर तक पहुच जाएं उसके बाद इस वक्त सुबह का यह माहौल है और यहां पर NDRF की टीम भी तयार है National Disaster Relief Force इंडिया उसके जवान यहां पर तनात हैं इसके अलावा दिल्ली पुलिस और सिविल डिफेंस के लोगों को भी यहां पर तनात किया गया है और यह सारे लोग इस वक्त आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर उन्हें जमा किया गया है और कोशिश यह है कि बसों का इंतजाम करके उन्हें उनके घरों तक पहुचाया जाए और इसके लिए बहुत सारी बसे हैं जो कि लगातार आनंद वियार के दूसरी तरफ खड़ी है और इन पर आप सीधा लिखावा देख सकते हैं विशेश अनुबंद करके बहुत सारी बसे हैं जिनने यहां पर लगाया गया है और अब लोगों को थोड़ा उमीर है कि शायद अब वो अपने घरों तक पहुच जाएंगे प्रवासी मजदूरों का पलायन पिछले तीन दिनों से जारी है लेकिन शनिवार को ये संख्या कई गुना बढ़ गई भै, भूख और भविश्य की अनिश्चिंतिता में लोग दिल्ली और आसपास के इलाकों को छोड़ कर अपने गाउं लोट रहे हैं पहले कुछ लोग पैदल ही अपने गाउं की तरफ लोटने लगे थे लेकिन दो दिन से बस चलने की वज़ह से हालात बेकाबू होते जा रहे हैं लगातार लोगों के आने का सिलसिला जारी है आनद विहार बस अड़े पर हजारों लोगों को एक जगह बैठा कर रखा गया है और NDRF तैनात की गई है जरा इन से मिलिए बिहार के छपरा के रहने वाले एक ऐसे ही चात्र हैं विकी कुमार जो दिव्यांग हैं और दिल्ली में रहकर पढ़ाई कर रहे हैं जैसे तैसे डोनेशन जुटा कर स्कूल की फीस देते थे लेकिन लोगडाउन की वजह से एक तरफ पैसो की तंगी ऊपर से खान पान इन हजारों मजदूरों को पहुचाने के लिए यूपी और हर्याना रोडवेस के साथ डीटीसी बसों का इंतजाम किया गया है साथ ही दिल्ली पुलिस अनाउंस करके लोगों के बीच शांती बनाए रखने की अपील कर रही है बसों को सैनिटाइज किया जा रहा है जिससे किसी व्यक्ति में कोई संक्रमन ना पहले हैरानी की बात ये है कि लोगों में कन्फ्यूजन इस बात का है कि जो बसे खड़ी है वो उनको लेकर उनके घर तक जाएंगी भी या नहीं मतलब ये कि एक तो पहले से लॉक्डाउन के बीच इन लोगों की भीड ऊपर से कोरुना की दहशत अगर इस मिसक्मुनिकेशन को खत्म कर दिया जाए तो लोगों को थोड़ी राहत मिले ये जो सारे लोग ये बस यहां बैठें वे उन्हें ये भी नहीं पता कि ये बस जाएगी कि नहीं जाएगी बहुत सारे लोग अभी भी कि घर तक पहुंचने कि आसमें आनन्द ब्यार तक पहुंच रहें लेकिन यहां अभी भी इस्तिति साफ नहीं है मास्क लगागर रगिए अगर आपके पास मास्क नहीं है तो पिलीज रुमाल या कोई भी कबड़ा ले अपना चेहरा को और करकर रगिए